स्वागत है आप सबका आपके अपने channel Sai academy 4 all में। जैसे कि बहुत सारे बच्चों के माइंड में क्वेश्चन चल रहा होता है, क्या प्रैक्टिकल और थ्योरी के मार्क्स मिला के 30% ले आने पे क्या हम पास होते हैं या फेल होते हैं, या दोनों में सेपरेटली पास होना ज़रूरी होता है, जिसके ऊपर सीबीएसई ने एक नोटिफिकेशन इशू किया है, वही आज मैं आपको साथ शेयर करने वाला हूं। और साथ के साथ आपको ये भी बता दूं कि हमारे चैनल पे अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है मैथ्स में, तो हम आपके लिए क्रैश कोर्स लेके आए हैं, जिसके अंदर क्लास 10th और 12th का अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो उस कोर्स की वीडियोस देखने से आप बोर्ड के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। सिर्फ 33% नहीं, बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। चलिए अब आते हैं न्यूज़ पे। ये न्यूज़ कुछ बच्चों के लिए तो बहुत अच्छी है, जैसे क्लास 10th वालों के लिए, लेकिन क्लास 12th वालों के लिए अच्छी न्यूज़ नहीं है। क्यों नहीं है देखते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा है कि प्रैक्टिकल एग्जाम्स में आपको मार्क्स लाने हैं भाई, plus theory marks equal to 33% और फेल। तो यहाँ पे सीबीएसई ने एक सर्कुलर इशू किया है। सर्कुलर में क्या कह रहा है अभी सीबीएसई, सर्कुलर में सीबीएसई साफ-साफ कह रहा है यहाँ पे कि क्लास 12th वालों को जो है यहाँ पे जो मार्क्स चाहिए पास होने के लिए, प्रैक्टिकल में अलग मार्क्स चाहिए और थ्योरी में 33% मार्क्स अलग से पास होने के लिए चाहिए। क्लास 12th वालों के लिए बोला जा रहा है भाई, क्लास 12th वालों को प्रोजेक्ट प्रैक्टिकल वर्क्स जितने भी है, student have to obtain at least 33% marks in theory and 33 marks in practical project internal assessment in addition to 33% marks। मतलब कि प्रैक्टिकल में भी 33% मार्क्स चाहिए, थ्योरी में भी 33% मार्क्स अलग-अलग चाहिए, दोनों में, दोनों में 33% मार्क्स होने ज़रूरी है। तो 33% तो आपको थ्योरी में चाहिए जो आपके ऊपर डिपेंड करता है, और 33% आपके प्रैक्टिकल और आपके असेसमेंट जो टेस्ट हो रहे हैं या टीचर्स के हाथ में, तो इसका मतलब टीचर्स के साथ बिल्कुल भी पंगा नहीं लेना है आपको, तो ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और क्लास 10th वालों के लिए क्या रूल है भाई, क्लास 10th वालों के लिए क्या कहता है भाई, class 10 student have to obtain overall 33% marks in each. अब ओवरऑल का मतलब क्या हुआ, ओवरऑल का मतलब है भाई यहाँ पे कि both theory and practical taken together in order to pass the examination. दोनों के मिला के अगर आपके 33% मार्क्स भी बनते हैं तो आप पास हो जाते हैं। तो इसका मतलब आपके अगर दोनों मिला के 33% मार्क्स आते हैं तो आप पास हो जाते हैं। लेकिन आज के टाइम में सिर्फ पास होने से काम नहीं चलता, मज़ा तो तब आता है जब कम से कम 85 टू 90% मार्क्स आपके आए एग्जाम के अंदर। तो ये क्लियर हो गया कि टेंथ ट्वेल्थ वालों को दोनों में अलग अलग चाहिए और टेंथ वाले बहुत दोनों मिला के भी पास कहलाएंगे। और साथ के साथ यहाँ पे डेट्स की भी अनाउंसमेंट करी है सीबीएसई ने, प्रैक्टिकल डेट्स कब हो सकते हैं आपके प्रैक्टिकल्स, तो वो भी देख लेते हैं। प्रैक्टिकल के लिए यहाँ पे कह रहा है भैया आपके जो प्रैक्टिकल होंगे वो कब होंगे कि फर्स्ट जनवरी टू एट फेब के बीच में, एक जनवरी से लेके आठ फरवरी के बीच में स्कूल अपने हिसाब से अरेंज कर सकता है आपके प्रैक्टिकल्स। तो इसका मतलब अब आपको प्रैक्टिकल फाइल्स प्रिपेयर कर लेनी चाहिए ताकि उस टाइम आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। धीरे धीरे आप प्रैक्टिकल फाइल्स और प्रैक्टिकल की तैयारी कर लीजिए। पढ़ने का टाइम हो, आप प्रैक्टिकल की तैयारी कर रहे हो, तो अभी से थोड़ा थोड़ा अपने टीचर्स के साथ बात करके थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दिए ताकि एंड टाइम में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और मैथ्स का कोर्स तो हम आपका कंप्लीट करा ही देंगे, बहुत कम टाइम में छोटी-छोटी वीडियोस में हम सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे ताकि आप उनको देखने के बाद ट्वेल्थ और टेंथ क्लास में बहुत अच्छे मार्क्स ला पाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा ताकि सारे बच्चों को इस बात की इन्फॉर्मेशन मिल जाए।